तो चलिए, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी वर्कर्स का पोषण ट्रैकर ऐप की एक नई अपडेट में। जैसा कि 18.6 का एक नया अपडेट आया हुआ है, जिसमें कि पांच ऐसे जो महत्वपूर्ण बदलाव किए गए हैं, जिसके बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे और आपको स्टेप बाय स्टेप समझाएंगे कि पांचों अपडेट क्या-क्या हैं और कैसे आपको पोषण ट्रैकर ऐप पे वर्क करना है। वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक देख लीजिएगा। वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं पहले अपडेट की ओर। जैसा कि यहाँ पे पहला अपडेट जो है वो आपका बेनिफिशरी वाली कैटेगरी पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद जैसे कि हम यहाँ पे तीन से छः वर्ष के बच्चों की कैटेगरी को ओपन कर लेते हैं। जैसा कि हमने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि जो पिछला अपडेट था जिसमें कि बच्चे के नाम से जो आधार वेरीफाई हम लोग करते थे, तो जिस बच्चे का आधार वेरीफाई उसके नाम से हो जाता था, तो यहाँ पे जो थ्री डॉट का ऑप्शन है, थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो प्रोफाइल अपडेट और ग्रोथ मॉनिटरिंग का जो ऑप्शन है वो हाइड हो जा रहा था। तो अब आप लोगों को इस प्रकार की जो प्रॉब्लम हो रही थी वो यहाँ पे डिसेबल कर दिया गया है। अब आप लोग बच्चे के नाम से अगर आधार वेरीफाई करते हैं तो आपको इस प्रकार की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। जैसे कि यहाँ पे हम आपको क्लिक करके दिखाते हैं, यहाँ पे किसी एक बच्चे के नाम के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे बच्चे के नाम से आधार वेरीफाई करने के लिए यहाँ पे क्लिक करने का ऑप्शन दिया गया है, तो यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो भी बच्चे का आधार पे डिटेल्स है वो सारा डिटेल्स भर के हम जैसे ही सत्यापित करें पे क्लिक करेंगे तो जो प्रोफाइल अपडेट वाला ऑप्शन है या फिर जो ग्रोथ मॉनिटरिंग वाला ऑप्शन है वो आपका हाइड नहीं होगा। तो ये आपकी पहली अपडेट है। उसके बाद चलिए दूसरे अपडेट के बारे में बात करते हैं। जो नेक्स्ट अपडेट है वो आपका यहाँ पे मोर वाले ऑप्शन में देखने को मिलेगा। मोर वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो एक नया जो ऑप्शन को इंक्लूड किया गया है यहाँ पे देख सकते हैं। वर्जन आपका यहाँ पे पहले शो नहीं कर रहा था, लेकिन इस अपडेट के आने के बाद ये जो वर्जन है आपका संस्करण 18.6 यहीं पे देखने को मिल जाएगा। तो यही ऑप्शन को यहाँ पे इंक्लूड किया गया है, ठीक है। उसके बाद चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट अपडेट की ओर बढ़ते हैं, तीसरे अपडेट की ओर। तीसरा अपडेट क्या है? जो तीसरा अपडेट है वो आरसीएस प्रोफाइल को लेकर है। जैसे कि आरसीएस प्रोफाइल अब उन्हीं का शो होगा जिनका आभा आईडी क्रिएट रहेगा, यानी कि जिस भी लाभार्थी का आभा आईडी क्रिएट रहेगा उसी का आप लोग आरसीएस प्रोफाइल देख सकते हैं, और जिनका आभा आईडी क्रिएट नहीं रहेगा उनका आरसीएस प्रोफाइल है वो नहीं देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्लिक करके आपको दिखाते हैं। अभी देखिए इनका जो आभा आईडी है वो क्रिएट नहीं हुआ है, यहाँ पे जो ऑप्शन है वो खाली दिखा रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे आभा आईडी का जो ऑप्शन है वो खाली है, यानी कि इनका आभा आईडी क्रिएट नहीं हुआ है। तो अब इनका जो आरसीएस प्रोफाइल है आप लोग यहाँ पे ओपन करना चाहेंगे तो ये आरसीएस प्रोफाइल आपका नहीं ओपन होगा। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिए लिख रहा है please ensure your Aadhaar is verified and Abha ID is created, यानी कि जिनका भी आभा आईडी क्रिएट रहेगा उन्हीं का आप लोग यहाँ पे आरसीएस प्रोफाइल देख सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं चौथे अपडेट की ओर। जो चौथा अपडेट है वो क्या है? चौथा अपडेट जो है यहाँ पे हम लोग का छः माह से तीन साल वाले बच्चे की कैटेगरी में देखने को मिलेगी। तो इसको हम लोग पहले ओपन कर लेते हैं।
ओपन करने के बाद यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे विकास और पोषण संबंधी विवरण जोड़े पे क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे पोषण युक्त हस्तक्षेप पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एक चेंजेस देखने को मिलेगा, जैसा कि यहाँ पे लिखा गया है is the baby on complementary feeding. यहाँ पे पहले लिखा हुआ आ रहा था is the child on solid food, क्या बच्चा ठोस आहार ले रहा है। तो इस प्रकार के ऑप्शन को चेंज करके अब यहाँ पे is the baby on complementary feeding का ऑप्शन को ऐड किया गया है। यानी कि अब ये जो ऑप्शन है इसी प्रकार से आपको देखने को मिलेंगे कि क्या बच्चा पूरक आहार ले रहा है। तो जो बच्चा छः माह के ऊपर हो जाता है तो वो बच्चा पूरक आहार लेना शुरू कर देता है। तो इसके लिए हमें करना क्या है, हाँ वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पे टेक होम राशन पे क्लिक करना है और यहाँ पे दिनों की संख्या भरनी है, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे अतिरिक्त फूड इसको दिया जा रहा है तो यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, वरना इसको सिलेक्ट नहीं करेंगे। हीमोग्लोबिन आप लोग यहाँ पे डालेंगे और ये बच्चा किस प्रकार का स्वास्थ्य सेवा प्राप्त कर रहा है उसको यहाँ पे डालेंगे और यहाँ पे सबमिट कर देंगे। तो इस प्रकार से आपका ये चौथा अपडेट आप लोगों को इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। अब चलिए बढ़ते हैं पाँचवें अपडेट की ओर। जो पाँचवा अपडेट है आपका यहाँ पे होम पेज पे देखने को मिलेगा। जैसा कि होम पेज पे जो डैशबोर्ड का ऑप्शन है यहाँ पे हम लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो बच्चे सैम और अंडरवेट बच्चे हैं जिनको हम लोग THR देते थे तो उनका ऑप्शन जो है यहाँ से हटा दिया गया है। यानी कि THR वाले ऑप्शन से इन दोनों बच्चों की कैटेगरी को रिमूव कर दिया गया है। तो इस प्रकार से आप लोगों के लिए पांच अपडेट काफ़ी महत्वपूर्ण आए थे, जिसके बारे में आपको हमने इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी दी है। अगर आपको इस वीडियो से दी गई जानकारी ज़रा से भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।